parivar pehchan patra portal हुआ अपडेट दोस्तों। नए बिजली कनेक्शन से बनेगी अलग आईडी, बाहरी व्यक्ति का नाम भी हट सकेगा। सात महीने पहले हटा दिया था अलग आईडी का लिंक। अलग parivar pehchan patra बनवाने की सुविधा एक बार फिर से शुरू हो गई है। प्रदेश सरकार के निर्देश पर parivar pehchan patra प्राधिकरण द्वारा कुछ संशोधन के साथ पोर्टल को अपडेट कर लिंक उपलब्ध करा दिया गया है। इसकी पहली शर्त अलग बिजली कनेक्शन लेना होगा दोस्तों। सात महीने पहले यह लिंक हटा दिया गया था। दरअसल कुछ लोगों द्वारा नया कनेक्शन लेने के बजाय पिता के नाम से चले आ रहे मीटर को ही अपने नाम पर ट्रांसफ़र कराकर फैमिली आईडी के लिए अप्लाई करना शुरू कर दिया गया था, जिससे आईडी बन भी गई थी। अब नए कनेक्शन के बिना फैमिली आईडी नहीं बन सकती, क्योंकि बिजली निगम द्वारा उपभोक्ताओं के कनेक्शन को फैमिली आईडी से जोड़ दिया गया है। अलग फैमिली आईडी बनवाने के साथ ही बाहरी व्यक्ति का नाम हटवाने का विकल्प भी फिर से खोला गया है। यह सुविधा भी पहले उपलब्ध थी, मगर बीच में से बंद कर दिया गया था। पिता के नाम के मीटर को ट्रांसफ़र कराने से नहीं चलेगा काम, सीएससी पर ही कर सकेंगे आवेदन, तीस रुपये शुल्क लगेगा। फैमिली आईडी के लिए फिलहाल कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी के माध्यम से सुविधा उपलब्ध कराई गई है। विभाग के अधिकारियों के अनुसार इसके लिए तीस रुपये फीस निर्धारित की गई है। सीएससी संचालक के तीस रुपये में ही नागरिकों को ये सुविधा देगा। बिजली मीटर का बिल या आधार कार्ड जैसे ज़रूरी दस्तावेज देने होंगे और अलग आईडी के लिए आवेदन हो जाएगा। फिलहाल यह सुविधा नागरिकों के मोबाइल पर उपलब्ध नहीं है। जल्द ही सिटीजन लॉगिन की सुविधा दी जाएगी। इसके बाद अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से भी स्वयं भी आवेदन किया जा सकेगा। जिले में दो लाख पचासी हज़ार फैमिली आईडी हैं। ज़रूरी दस्तावेज लगाकर किसी भी सीएससी पर आवेदन किया जा सकता, किसी भी सीएससी सेंटर से आवेदन कर सकते हैं। संयुक्त परिवार से अलग होकर लाभ ले सकेंगे।